नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। पीएम मोदी ने देवघर में किया औषधि केंद्र का उद्घाटन। पीएम बोले, मोदी की दवा दुकान में आपको 50 से 90 प्रतिशत तक छूट, आपकी जेब में पैसा बचाना लक्ष्य। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देवघर एम्स के जन औषधि केंद्र का ऑनलाइन उद्घाटन किया है। प्रधानमंत्री ने कहा, मुझे खुशी है कि बाबा की भूमि से मुझे उद्घाटन करने का अवसर मिला। अब गांव के लोगों को सस्ती दवा मिलेगी। प्रधानमंत्री ने कहा, मेरी इच्छा यही है कि आपके पैसे बचने चाहिए, आपको बीमारी से भी बचाना और आपके जेब में भी पैसे बचाना। इसका मतलब है कि मोदी की दवाई की दुकान यहाँ 2000 से अधिक दवाएं 50 से 90 फीसद दवाओं में डिस्काउंट मिलेगी। मुझे ऐसी 25,000 जन औषधि केंद्र खोलना है। पीएम जन औषधि केंद्र का उद्घाटन। औषधि केंद्र में सरकारी जेनेरिक दवाइयों के साथ साथ कुल 1600 दवाइयां उपलब्ध होंगी। करीब 900 सर्जिकल आइटम भी यहां उपलब्ध होंगे। एम्स परिसर में अमृत फार्मेसी के पास ही पीएम जन औषधि केंद्र है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश के दस हजार में पीएम जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया है। समारोह में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे देवघर एम्स में उपस्थित रहे। सीईओ रवि ने देवघर एम्स के निर्देशक को पीएमबीआई के नोडल ऑफिसर के साथ कोऑर्डिनेशन कर उद्घाटन समारोह की थी। एम्स में पीएम जन औषधि केंद्र खुल जाने से मरीजों को अमृत फार्मेसी में लंबी लाइन लगाकर दवा लेने से राहत मिलेगी तथा औषधि केंद्र में सस्ती दर पर सभी दवाइयां उपलब्ध होंगी। इमरजेंसी सेवा चालू होने के बाद यहां 24 घंटे सुविधा मिलेगी। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र में 50 से 90 फीसदी तक मरीजों को डिस्काउंट में दवाइयां मिलेंगी। इसमें सभी सरकारी जेनेरिक दवाइयां उपलब्ध होंगी। एम्स के डॉक्टर द्वारा लिखी जाने वाली सभी दवाइयां भी आसानी से यहां मौजूद होंगी। देवघर एम्स में इमरजेंसी सेवा चालू होने के बाद यहां 24 घंटे सुविधा मिलेगी। फिलहाल ओपीडी के अनुसार जन औषधि केंद्र खुला रहेगा। पीएम जन औषधि केंद्र खुल जाने से मरीजों को अमृत फार्मेसी में लंबी लाइनें लगाकर दवा लेने से राहत मिलेगी तथा औषधि केंद्र में सस्ती दर पर सभी दवाइयां उपलब्ध होंगी। झारखंड प्रतियोगी परीक्षा विधेयक को राज्यपाल ने दी मंजूरी, पहली बार नकल करते पकड़े गए तो होगी एक वर्ष की जेल। झारखंड में अब नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा में नकल करते हुए पहली बार पकड़े जाने पर संबंधित व्यक्ति को एक वर्ष की जेल होगी, साथ ही पाँच लाख रुपए जुर्माना लगाया जाएगा। इतना ही नहीं, नकल करते हुए दूसरी बार पकड़े जाने पर तीन वर्ष की सजा व दस लाख रुपए जुर्माना लगेगा। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने झारखंड विधानसभा से पारित झारखंड प्रतियोगी परीक्षा भर्ती में अनुचित साधनों की रोकथाम व निवारण के उपाय विधेयक 2023 पर अपनी मंजूरी प्रदान कर दी है। झारखंड विधानसभा में इस विधेयक को लेकर काफी हंगामा भी हुआ था। इस विधेयक को मंजूरी मिलने पर व्यक्ति प्रिंटिंग प्रेस परीक्षा संचालन में षड्यंत्र करने पर 10 वर्ष की सजा तथा 10 करोड़ रुपए जुर्माना लगेंगे। परीक्षा के बाद प्रश्न पत्र लूटने, चोरी करने या ओएमआर सीट नष्ट करने पर संबंधित व्यक्ति को 10 वर्ष की सजा व 2 करोड़ रुपए जुर्माना लगाया जाएगा। संगठित अपराध में परीक्षा एजेंसी या कंपनी के साथ षड्यंत्र करने पर 10 वर्ष की सजा व 10 करोड़ रुपए जुर्माना लगेंगे। न्यायालय द्वारा सजा होने पर संबंधित परीक्षार्थी 10 वर्ष तक प्रतियोगी परीक्षा में शामिल नहीं हो सकेंगे। एसबीआई का फर्जी लिंक बनाकर ठगी करने वाले तीन साइबर अपराधी गिरफ्तार, नौ मोबाइल फोन और 18 सिम कार्ड बरामद। गिरिडीह पुलिस ने एक बार फिर से साइबर अपराधियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई कर दी है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर ताराटांड थाना इलाके के लटोरी गांव के सुंगैया पहाड़ी पर साइबर अपराध कर रहे तीन शातिर साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पा ली है। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में ताराटांड थाना क्षेत्र के बरोटांड निवासी अर्जुन कुमार मंडल, धनबाद के मनियाडीह निवासी राजेश कुमार मंडल और अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के लखनपुर निवासी सुभाष मंडल शामिल हैं। इन तीनों के पास से पुलिस ने नौ मोबाइल और 18 सिम कार्ड बरामद किए हैं। उक्त आशय की जानकारी गिरिडीह एसपी दीपक कुमार शर्मा ने प्रेस वार्ता में दी है। टनल से निकले झारखंड के 15 मजदूरों की घर वापसी जल्द, सहायता राशि भी देगी सरकार। उत्तरकाशी टनल हादसे में फंसे मजदूरों के रेस्क्यू के बाद सभी के स्वास्थ्य की जांच की जा रही है। झारखंड के मजदूरों को वापस लाने की तैयारी की जा रही है। झारखंड सरकार की ओर से इन मजदूरों को सहायता राशि देने की भी तैयारी है। झारखंड श्रम विभाग के कई अधिकारी उत्तराखंड पहुंचे हुए हैं और मजदूरों से संपर्क बनाए हुए हैं। बता दें कि 12 नवंबर को उत्तरकाशी के सिलक्यारा में हुए सुरंग हादसे में 41 मजदूर सुरंग के अंदर फंस गए थे। मजदूरों को निकालने के लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार की ओर से हर संभव प्रयास किए गए और 17 दिनों की लंबी मशक्कत के बाद सभी मजदूरों को सुरंग से बाहर निकाला जा सका। सुरंग से बाहर आने के बाद मजदूरों को स्वास्थ्य जांच के लिए स्थानीय अस्पताल ले जाया गया है। वहां उन्हें एक दिन रखा गया और उसके बाद सभी मजदूरों को ऋषिकेश शिफ्ट कर दिया गया। झारखंड सरकार के श्रम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक अगले दो दिनों तक मजदूरों की व्यापक स्वास्थ्य जांच की जाएगी। संपूर्ण स्वास्थ्य जांच के बाद मजदूरों को उनके गृह राज्य भेजा जाएगा। सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों में से पंद्रह मजदूर झारखंड के थे, जो अलग अलग जिलों के रहने वाले हैं। झारखंड सरकार के श्रम विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि सभी मजदूरों को एयरलिफ्ट कर लिया गया है। मजदूरों को रांची लाने की तैयारी की जा रही है। इसके अलावा श्रम विभाग की ओर से मजदूरों को लाने के लिए अन्य उपाय भी किए जा रहे हैं।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज आएंगे झारखंड। हजारीबाग में बीएसएफ के राइजिंग डे परेड में होंगे शामिल, अलर्ट मोड में पुलिस। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज से दो दिन के झारखंड दौरे पर आ रहे हैं। पुलिस मुख्यालय की ओर से प्राप्त जानकारी के मुताबिक वे शाम को बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगे। वे हजारीबाग में बीएसएफ के राइजिंग डे परेड में शामिल होंगे। झारखंड पुलिस के अधिकारी उनकी अगुवानी में जुटे हुए हैं। पुलिस मुख्यालय की ओर से ही उनके आने जाने के कार्यक्रम की मॉनिटरिंग की जा रही है। गृह मंत्री के आगमन को लेकर पुलिस मुख्यालय की ओर से अधिकारियों को अलर्ट मोड में रहने को कहा गया है। जानकारी के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज शाम बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगे। इसके बाद एयरपोर्ट पर ही कुछ देर रुकने के बाद यहीं से हेलीकॉप्टर से हजारीबाग जाएंगे। मेरू स्थित बीएसएफ के कैंप में ही रात्रि विश्राम करेंगे। इसके बाद शुक्रवार को बीएसएफ का स्थापना दिवस है। यहां वे राइजिंग डे परेड में शिरकत करेंगे। निर्धारित कार्यक्रम को लेकर रांची एयरपोर्ट से लेकर हजारीबाग तक सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। अभी तक की जानकारी के अनुसार स्थापना दिवस कार्यक्रम के बाद वे बीएसएफ के अधिकारियों के साथ मीटिंग करेंगे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ आ रहे झारखंड, इस कार्यक्रम में होंगे शामिल। 10 दिसंबर को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ झारखंड आ रहे हैं। उपराष्ट्रपति Dhankhar XLRI Xavier school of management के प्लेटिनम जुबली समारोह में मैनेजमेंट छात्रों को संबोधित करेंगे। डीसी मंजूनाथ भजंत्री व एसएसपी किशोर कौशल ने बुधवार को जिला प्रशासन के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। साथ ही टाटा ऑडिटोरियम का भी निरीक्षण किया, जहां सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था आदि पर पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया। कार्यक्रम स्थल पर डीसी एसएसपी ने एंट्री एग्जिट, विधि व्यवस्था, बैरिकेडिंग व पार्किंग व्यवस्था आदि की समीक्षा की। कार्यक्रम स्थल पर दंडाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति, रूट चार्ट तथा वीआईपी मूवमेंट के दौरान यातायात व्यवस्था सुगम बनाने के लिए दिशा निर्देश दिए गए। सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था में किसी तरह की चूक न हो, इसका विशेष ध्यान रखा जा रहा है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। रांची में बासठ साल की महिला को अगवा कर गैंग रेप, मेले से उठा ले गए थे। रांची के नामकुम थाना क्षेत्र से एक बुजुर्ग महिला के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है। महिला की उम्र बासठ साल है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि अपराधियों ने महिला को चार दिनों तक अपने पास रखा और दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। इसके बाद महिला को लोधमा के काडारा स्थित झाड़ियों में फेंक दिया और फिर फरार हो गए। बुजुर्ग महिला को जख्मी हालत में डालसा के प्रतिनिधियों को मिली। इसके बाद उन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया। महिला के पति और बेटे ने डालसा को आवेदन देकर न्याय दिलाने की बात कही है। डालसा प्रतिनिधि अनीता यादव ने बताया कि 17 नवंबर को नामकुम से कोचबोंग गांव में जतरा मेला लगा हुआ था।
महिला मेला घूमने गई थी। इसी दौरान महिला को कुछ लोगों ने अगवा कर लिया। महिला ने बताया है कि तीन से चार लोगों ने एक गाड़ी में बैठाकर किसी सुनसान जगह पर ले गए। महिला की हालत ठीक नहीं थी, इसलिए वह बयान नहीं दे पा रही है। पीड़िता के शरीर पर कई स्थानों पर चोट के निशान मिले हैं। गिरिडीह के एक ट्रांसफार्मर में लगी आग। गिरिडीह के एक ट्रांसफार्मर में अचानक आग लग गई। यह घटना मोहनपुर जेल के समीप स्थित रिलायंस पेट्रोल पंप के पास की है। आग की लपटें इतनी भयावह थी कि पंप में कार्यरत कर्मियों में हड़कंप मच गया। इकतीस दिसंबर तक रात 11 से सुबह 5 बजे तक ओवरब्रिज पर वाहनों की नो एंट्री। सिरमटोली फ्लाईओवर निर्माण को लेकर राजेंद्र चौक ओवरब्रिज पर 29 नवंबर से 31 दिसंबर तक रात 11 से सुबह 5 बजे तक सभी प्रकार के वाहनों का प्रवेश बंद रहेगा। इस दौरान वैकल्पिक मार्ग से वाहन आना जाना करेंगे। पथ निर्माण विभाग पथ प्रमंडल के कार्यपालक अभियंता ने जिला प्रशासन व रांची ट्रैफिक पुलिस से इसमें सहयोग करने का आग्रह किया है। जैक ने जारी किया पहली से आठवीं अर्धवार्षिक परीक्षा का शेड्यूल, देखें पूरी लिस्ट। जैक ने पहली और आठवीं तक की अर्धवार्षिक परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। जारी शेड्यूल के अनुसार परीक्षा 20 दिसंबर से शुरू होगी, जो कि 23 दिसंबर तक चलेगी। 23 दिसंबर तक चलने वाली यह परीक्षा दो पालियों में होगी। दोनों ही पालियों में दो दो घंटे की लिखित परीक्षा ली जाएगी। बता दें कि पहली कक्षा के छात्रों के लिए यह अर्धवार्षिक परीक्षा मौखिक रूप में होगी, वहीं दूसरी से आठवीं के लिए लिखित में होगी। जैक द्वारा जारी शेड्यूल के अनुसार दूसरी से आठवीं तक की जो लिखित परीक्षा होगी, उसमें ऑब्जेक्टिव, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे। परीक्षा हॉल में बच्चों को प्रश्न पत्र के साथ उत्तर पुस्तिका भी दी जाएगी। हर सब्जेक्ट की साठ साठ अंक की परीक्षा ली जाएगी, वहीं चालीस अंक इंटरनल मूल्यांकन से दी जाएगी। बता दें कि छठी से आठवीं तक की मैथ, साइंस और सोशल साइंस के लिए लिखित परीक्षा 50 नंबर की होगी, जबकि 10 अंक प्रोजेक्ट पर दिए जाएंगे। वहीं पहली कक्षा के छात्रों के लिए परीक्षा मौखिक रूप से ली जाएगी। बंदरों के आतंक से ग्रामीण परेशान, कई को किया घायल। चास प्रखंड के चकुलिया गांव में बंदरों ने आतंक मचा रखा है। ग्रामीण सब्जी सहित अन्य की खेती नहीं कर पा रहे हैं। बंदरों द्वारा नष्ट करने के कारण क्षेत्र में लोग सब्जी का उत्पादन करना छोड़ चुके हैं। वहीं अब बंदर सीधे लोगों पर हमला कर रहा है। आए दिन बंदर ग्रामीणों पर हमला कर घायल कर रहा है। एक झुंड में बंदर एक साथ गांव में प्रवेश करते हैं। किसी को अपने नाखूनों से नोच रहे हैं तो किसी को कान पकड़कर थप्पड़ मार देते हैं। वहीं बच्चों को अकेले पाकर उठाकर पटक भी देते हैं। महिलाएं व बच्चे अकेले निकलने से भी डर रहे हैं। हमले में सुरेश सिंह, विपिन कुमार सिंह, छोटू उर्फ अमित कुमार सहित कई लोग घायल हो चुके हैं। सभी इलाज भी करा रहे हैं। ग्रामीणों द्वारा जिला प्रशासन सहित वन विभाग को इस बंदर के आतंक से निजात दिलाने की मांग की गई है। ग्रामीणों ने बताया है कि बंदर झुंड बनाकर आते हैं, घर के अंदर से खाद्य सामग्री, कपड़े व अन्य सामान उठा ले जाते हैं, कपड़ों को फाड़ भी देते हैं, महिला व बच्चों पर हमला कर देते हैं, बच्चों के हाथों से खाना खाने की सामान छुड़ाकर भाग जाते हैं। ग्रामीण अपने घरों की छत पर जाने से भी कतराते हैं।
शराब बेचने वाली एजेंसी जीडीएक्स ब्लैकलिस्टेड, आठ करोड़ रुपए जब्त। बेवरेज कॉरपोरेशन लिमिटेड ने राज्य में शराब बिक्री करने वाली प्लेसमेंट एजेंसी जीडीएक्स को ब्लैकलिस्टेड कर दिया है। इसके अलावा एजेंसी द्वारा बैंक गारंटी के रूप में जमा किए गए आठ करोड़ रुपए भी जब्त कर लिए गए हैं। इस बात की पुष्टि विभाग के वरीय पदाधिकारी ने की है। यह एजेंसी अगले तीन वर्षों तक काम नहीं कर पाएगी। इस एजेंसी को झारखंड के पलामू, लातेहार, गढ़वा, रामगढ़ और बोकारो में खुदरा शराब बिक्री के लिए काम दिया गया था। अब इन सभी जिलों में शराब बिक्री का जिम्मा नई प्लेसमेंट एजेंसी को दिया जाएगा। इस एजेंसी पर आरोप है कि शराब बिक्री करने के बाद पैसा जमा नहीं किया था। इस मामले का खुलासा गढ़वा में पदस्थापित उत्पाद अपर निरीक्षक ने किया था। वित्तीय अनियमितता का मामला आने के बाद जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया गया, जिसके बाद विभाग ने इस एजेंसी को ब्लैकलिस्टेड कर दिया है। झारखंड में दरोगा के खिलाफ जारी हुआ गैर जमानती वारंट, हाजत में युवक की मौत से जुड़ा केस। झारखंड के जामताड़ा जिले के नारायणपुर थाने के पूर्व थानेदार दरोगा हरीश कुमार पाठक पर गैर इरादतन हत्या का मुकदमा चल रहा है। हरीश कुमार पाठक के खिलाफ कोर्ट ने गैर जमानती वारंट जारी किया है। मामला पुलिस हिरासत में मिनाज अंसारी नामक युवक की मौत से संबंधित है। जामताड़ा के एसीजेएम कोर्ट ने हरीश पाठक को गिरफ्तार करने का आदेश जारी किया है। साथ ही कोर्ट में पेश करने का निर्देश जामताड़ा पुलिस को दिया है। जामताड़ा पुलिस ने वारंट की कॉपी सीटीसी मुसाबनी एसपी को भेजी है ताकि वारंट का निपटारा किया जा सके। जानकारी के मुताबिक हरीश पाठक वर्तमान में पुलिस मुख्यालय में प्रतिनियुक्ति पर पोस्टेड है। बता दें कि दरोगा पाठक पर मिनाज अंसारी के साथ मारपीट कर जख्मी करने का आरोप लगाया गया था। बाद में इलाज के दौरान मिनाज की मौत हो गई थी। इस मामले में दरोगा पर मिनाज के रिश्तेदार अझौला बीवी ने 6 अक्टूबर 2016 को जामताड़ा के नारायणपुर थाने में मारपीट की प्राथमिकी दर्ज कराई थी। मारपीट का यह मामला मिनाज की मौत के बाद गैर इरादतन हत्या में तब्दील हो गया था। इस मामले में नारायणपुर के तत्कालीन थानेदार हरीश कुमार पाठक के विरुद्ध गैर इरादतन हत्या का आरोप सत्य पाते हुए उनके विरुद्ध 20 सितंबर 2018 को चार्जशीट दाखिल की गई थी। बहन की पिटाई से गुस्साए साले ने जीजा और उसके दोस्त को मारकर गाड़ दिया। मुरहू थाना क्षेत्र के कोकरो कोचा जंगल के पहाड़ी में मंगलवार को दो शव जमीन के नीचे दफनाए हुए मिले थे। दोनों शव सड़े गले हालत में बरामद किए गए हैं। शव की पहचान पंडा मुंडा और सेबियन हपड़दाग के रूप में हुई है। खूंटी एसपी अमन कुमार के निर्देश पर एसडीपीओ अमित कुमार के नेतृत्व में एसआईटी टीम का गठन किया गया। मामले में अनुसंधान करते हुए एसआईटी टीम ने कुछ संदिग्ध लोगों को हिरासत में लिया। उनसे पूछताछ में पता चला कि मृतक पंडा मुंडा अपने दोस्त सेबियन हपतगड़ा के साथ 29 अक्टूबर को अपने ससुराल कोवा गांव आया हुआ था और रात को पत्नी राधा देवी के साथ मारपीट की थी। इसके बाद राधा देवी के भाई ने अपने जीजा को काफी समझाया बुझाया, लेकिन वह कुछ मानने को तैयार नहीं था। फिर कहा सुनी होते होते बात बढ़ गई। पुलिस ने शक के आधार पर मृतक के साले सानिका मुंडा को हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ की। तब उसने अपना जुर्म कबूल करते हुए ये हत्या में शामिल अन्य तीन लेंगा पूर्ति, एमसी थेमस और एसी सिंगराय का नाम बताया। पुलिस की पूछताछ में बताया कि 29 अक्टूबर को पंडा मुंडा अपने दोस्त के साथ ससुराल कोवा गांव आया हुआ था और रात में अपनी पत्नी राधा से मारपीट कर रहा था। मृतक के साला ने काफी समझाया लेकिन नहीं माना तो गुस्साए साले ने सनिका मुंडा ने अन्य लोगों के साथ मिलकर अपने जीजा और उसके दोस्त को खींचकर जंगल की ओर ले गया, जहां सबल और लाठी डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी। और पाँच साल गरीबों को मिलेगा फ्री राशन, केंद्र ने बढ़ाई समय सीमा। केंद्र सरकार ने 80 करोड़ गरीब परिवारों की सौगात को बढ़ा दिया है। सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है। मंगलवार शाम को हुए केंद्रीय मंत्रिमंडल बैठक में इससे जुड़े हुए प्रस्ताव को पास कर दिया गया है। बैठक के बाद सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि पीएमजीकेएवाई को 1 जनवरी 2024 से अगले पाँच साल के लिए बढ़ा दिया गया है। उन्होंने बताया कि अगले पाँच साल में इस योजना पर करीब ग्यारह दशमलव आठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। जानकारी हो कि प्रधानमंत्री ने हाल ही में छत्तीसगढ़ के दुर्ग में एक जनसभा में इस योजना को पाँच साल के लिए बढ़ाने की घोषणा की थी। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि मंगलवार को हुए मंत्रिमंडल के बैठक में सोलहवें वित्त आयोग के लिए संदर्भ शर्तों को मंजूरी दे दी गई है। यह केंद्र और राज्यों के बीच कर राजस्व के बंटवारे पर निर्णय करने से संबंधित है। केंद्रीय मंत्री ने आगे बताया कि सोलहवां वित्त आयोग अक्टूबर 2025 तक अपनी रिपोर्ट सौंप देगा। इसकी सिफारिशें अप्रैल 2026 से पाँच साल तक के लिए वैध रहेंगी। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत स्थापित वित्त आयोग की मुख्य जिम्मेदारी केंद्र तथा राज्य सरकारों की वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन करना है। इसके अलावा उनके बीच करों के बंटवारे की सिफारिश करना और राज्यों के बीच इन करों के वितरण का निर्धारण करने वाले सिद्धांतों को तय करना है। इसके साथ ही मंत्रिमंडल ने महिलाओं से जुड़े पंद्रह हजार स्वयं सहायता समूहों को ड्रोन तथा उसका प्रशिक्षण प्रदान करने की केंद्रीय योजना को मंजूरी दी है। प्रति वृक्ष पाँच यूनिट मुफ्त बिजली के लिए जेबीवीएनएल और वन विभाग तैयार। प्रति वृक्ष पाँच यूनिट मुफ्त बिजली देने की योजना का ऐलान राज्य सरकार ने किया है। इसके लिए वन विभाग, नगर निकाय और बिजली विभाग के लिए संयुक्त कार्य योजना तैयार की गई है। योजना मुख्य रूप से शहरी क्षेत्र के लिए है। ऐसे में बिजली बोर्ड योजना लागू करने के लिए नगर निगम और नगर परिषद के साथ मिलकर काम करेगा। झारखंड बिजली वितरण निगम की ओर से वन विभाग को इस संबंध में पत्र भेज दिया गया है, जिसमें योजना की सारी जानकारी दी गई है। वरीय अधिकारियों की माने तो जिन जिलों में स्मार्ट मीटर नहीं लगाया जा रहा है, उन जिलों में पहले योजना लागू की जाएगी। फिलहाल कोडरमा जिले से योजना लागू करने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए कोडरमा नगर परिषद की ओर से सूचना जारी की गई है। बता दें कि पौधारोपण को बढ़ावा देने के लिए यह योजना चलाई जा रही है। योजना का लाभ पहुंचाने के लिए व्यापक तौर पर प्रचार प्रसार किया जाएगा। रांची से श्रीराम जन्मभूमि अयोध्या ट्रेन चलाने का आया प्रस्ताव, सांसदों ने रेलवे अधिकारियों के सामने उठाया मुद्दा। दक्षिण पूर्व रेलवे द्वारा रेलमंडल स्तरीय सांसदों की बैठक में रांची रेल मंडल और चक्रधरपुर रेल मंडल से जुड़े सांसद शामिल हुए। राज्यसभा सांसद समीर उरांव ने यात्रियों की सुविधा को देखते हुए कुछ प्रमुख ट्रेनों को लोहरदगा होकर परिचालित करने की बात उठाई। सांसद ने श्रीराम जन्मभूमि और रामलला से कनेक्टिविटी का मामला उठाया। अभी तक रांची से लखनऊ के लिए कोई सीधी ट्रेन नहीं है, इसलिए रांची से बनारस वाया लोहरदगा रामलला के दर्शन के लिए अयोध्या होते हुए लखनऊ गोमती नगर तक ट्रेन का परिचालन करने का प्रस्ताव दिया गया है। चौदह दिसंबर को होगा चाईबासा जिला बार एसोसिएशन चुनाव, छह पदों के लिए सात पदाधिकारियों का होगा चयन। चौदह दिसंबर को होगा चाईबासा जिला बार एसोसिएशन चुनाव, छह पदों के लिए सात पदाधिकारियों का होगा चयन। पश्चिमी सिंहभूम जिला बार एसोसिएशन का चुनाव 14 दिसंबर को होगा। मुख्य चुनाव पदाधिकारी सह वरिष्ठ अधिवक्ता जग जगदानंद प्रधान ने बताया कि चुनाव पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होगा। मतदान सुबह साढ़े दस से दोपहर दो बजे तक होगा। इसके बाद दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट से मतगणना शुरू होगी। नामांकन वापस लेने के बाद पदों के लिए उम्मीदवारों की फाइनल सूची जारी की जाएगी। प्रत्येक वर्ष की तरह छह पदों के लिए चुनाव होंगे। इसमें अध्यक्ष के पद, उपाध्यक्ष के एक, महासचिव के एक पद, सह सचिव, लाइब्रेरी और प्रशासन के दो पद तथा कोषाध्यक्ष व सह कोषाध्यक्ष के एक एक पद के लिए चुनाव होगा। वहीं कार्यकारिणी के पांच पदों पर चुनाव बैलेट पेपर के जरिए होगा। चुनाव की घोषणा होते ही बार एसोसिएशन परिसर में चुनावी माहौल बन गया है। मुख्य चुनाव पदाधिकारी जगदानंद प्रधान व सहायक चुनाव पदाधिकारी अधिवक्ता आनंद गोप व केशव दास हैं। ड्राइविंग के समय हेलमेट नहीं पहनने वाले लोग सावधान, सड़क हादसे में हुई है छियालीस फीसदी मौत। बाइक चलाते वक्त आप हेलमेट लगाने से कतराते हैं तो इस आदत को बदल लीजिए। हेलमेट लगाना ज़रूरी है, कानून भी यही कहता है, क्योंकि रांची जिले में इस वर्ष यानी अक्टूबर 2023 तक सड़क हादसों में जितने लोगों की मौत हुई उसमें छियालीस फीसदी बिना हेलमेट के थे। वहीं हेलमेट पहनने के बावजूद भी 14 प्रतिशत लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। जानकार बताते हैं कि हेलमेट के प्रति जागरूकता फैलाने के बाद भी कई लोग हेलमेट नहीं पहनते हैं। काफ़ी लोग सुरक्षा मानकों के अनुसार आईएसआई मार्क वाला हेलमेट नहीं पहनते हैं। ट्रैफिक पुलिस के चालान से बचने के लिए आईएसआई मार्क की जगह साधारण हेलमेट पहनते हैं। कई लोग हेलमेट पहनते भी हैं तो उसे सिर्फ सिर पर रख लेते हैं, लॉक तक नहीं लगाते। यही वजह है कि सड़क हादसों में इनकी मौत हो रही है। परिवहन विभाग की समीक्षा में यह बात सामने आई है कि ओवर स्पीड के कारण सर्वाधिक अट्ठासी प्रतिशत लोगों की मौत होती है। वहीं बिना हेलमेट वाला आंकड़ा छियालीस प्रतिशत है। वहीं इस वर्ष रांची जिले में जितने सड़क हादसे हुए हैं उसमें उनतालीस फीसदी घटनाएं दोपहिया वाहनों से जुड़े हुए हैं। झारखंड के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर को मिली बड़ी राहत, चुनाव आचार संहिता उल्लंघन मामले में हुए बरी। झारखंड में सांसद और विधायकों से संबंधित मामले की सुनवाई करने एक विशेष अदालत ने झारखंड के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर को 2014 में विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान चुनाव आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में बुधवार को बरी कर दिया है। गढ़वा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत चामा में मतदाताओं को प्रभावित करने के आरोप में संबंधित निर्वाचन अधिकारी ने उनके खिलाफ मामला दर्ज किया था। सांसद विधायक विशेष अदालत ने उन्हें यह कहते हुए बरी कर दिया कि झारखंड मुक्ति मोर्चा नेता के खिलाफ कोई ठोस सबूत पेश नहीं किया गया। क्या था पूरा मामला? मामला 2014 विधानसभा के चुनाव के दौरान का है। गढ़वा के मेराल प्रखंड के चामा बूथ पर विधानसभा की वोटिंग चल रही थी। इस दौरान आरोप लगाया गया कि मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर वोटरों को लुभाने के लिए अनाधिकृत कार्य कर रहे हैं। इसको लेकर बूथ के अंदर प्रवेश करने और दुर्व्यवहार का मामला मेराल के अंचलाधिकारी की तरफ से दर्ज करवाया गया था। आपको बता दें कि मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर 2014 में गढ़वा से विधानसभा चुनाव में उतरे थे, लेकिन 2014 के चुनाव में सत्येंद्र तिवारी ने उन्हें पराजित कर दिया था। फिर 2019 के विधानसभा चुनाव में मिथिलेश ठाकुर ने जीत दर्ज की थी।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल NEWS JHARKHAND पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।